तो दोस्तों कैसे हो आप लोग उमीद करता हूं ठीक होगे तो दोस्तों सौधी में भी कुछ जगहें ऐसी हैं जहां पर मार्केट बहुत बेहतरीन तरीके से लगता है लेकिन ऐसा नहीं लगता जैसे और कहीं सिटीज में लगता है कि भीड़ भार वाला इलाका हो तो उस टा दोस्तों आज हम इसी एक जगह हम पर आये हैं आप लोगों को दिखाते हैं यहां पर औरतों से सब्मंदित और मतलब एटू जेड कोई चीज आपको खरीदना है तो यहां पर मार्केट है सिर्फ रोड से हड़के है अभी मैं दिखाता हूं आपको कितना दूरी पर है तो दोस्तों यह मार्केट है और एकदम कंजेस्टेड एरिया है यह राइट साइड में और लेट साइड में दोनों तरफ है आपको दोनों तरफ पर दिखाते हैं कुछ इस तरह है मार्केट और यहां पर राइट में और लेट में गाड़िया खड़ी है और यह रूड वन तो यहां पर हर एक चीज आपको मिलेगा एटू जेड थोड़ा महेंगा मिलता है लेकिन अच्छा मिलता है जो इस टाइब की दुकाने होती है वो थोड़ा महेंगा कपन देते हैं सब लोग और यहां पर दोस्तों मस्जिद आपको मिलेगी मस्जिद में आपको बातरूम हो गयरा सब कुछ मिलेगा क्योंकि यहां पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम बातरूम की ही होती है जल्दी मिलता नहीं तो इसलिए मस्जिद है और मस्जिद की बातरूम आप यूज कर सकते हैं और यह मॉल है स्लीपर इसमें घरी भी संबंधित कोई भी आइटम आपको लेना रहेगा तो मिल जाएगा झाल झाल में जाएगा कर दो कर दो कर दो तो दोस्तों यह जो जगह है जो मार्केट है यह बहुत खास सिटी में नहीं है यह आउट में है और किस टाइब का है आप लोगों को मैं देखा हूँ यहां बहुत है आपको मैं बस्ती का नजारा दिखाऊं तकि आप लोग देखो कि आउट में भी इतना जबर्दस्त और बियाईपी दुकाने होती हैं और कितना मस्त होता है यह देखो अबादी बने हुए है नया घर बना हुआ है आपको देखाऊं दोस्तों यह सब नया बन है यहां भी बनेगा कुछ नहीं साल-दोसाल में यहां भी बन जाएगा और यहां बैक कि handicagram अगर मान जाया तो पर यहांद के तैप में आता है आउटर में आता है अभी बहुत जल्दी यहां पर सब रहाइसी बना हुआ है रहाइसी लाका हुआ है यहां पर कितनी जबर्दस तरीके से मकान वगेरा सब कुछ बना हुआ है और यहां भी यह सामने स्कूल है मदरसा जिसको बोलते हैं तो जहां रहाइसी लाका होता है यहां मदरसा पहले से था मुझे लगता है उसके बाद यहां पर सब लोग रहने के लिए हैसी टाइप में बना दिये हैं और यह इतना अच्छा लगता है यहां पर अब यकीन करो कि क्या ही बता है अब यहां देखो हम दूसरी गली में आ गए और यहां पर बाकाइदे बढ़ियां से दोनों तरफ जो है मकान वगेरा बन गया है और यह सब न्यू है अब एक दम नया बना हुआ है मान के चलो कि ज़्यादा चार पांच साल हुआ होका बने इससे ज़्यादा पूराना नहीं है तो यह सामने से धूप लग रही है और इसलिए क्योंकि यहां पर आपको सारा जगह बिरान ही नजर आएगा उस ह हिसाब से देखा जाए तो बहुत जबरदस तरीके से यह रहाइसी छेत्र बना हुआ है और यह देखिए यह सब अभी नया बना हुआ है यह गली यह एरिया यह चेत्र यहाँ पर थोड़ा जमीन सस्ता है ठीक है हम लोग जहां रहते हैं महां से यहां पे लगभघ आधे के कि अपने दाम में होगा जमीन क्योंकि मेरा कफिल भी इसी छेतर में अपना मकान लिया हुआ है तो कैसा लगा आप लोग जारूर कमेंड में बताईएगा यह जो आप लोगों को मॉल हम दिखा हैं उसका पीछे का एरिया है यह सब पीछे का एरिया है वहां पर एकदम खाली ह यहां पर कोई घरवर नहीं है अच्छा यहां पर देखिए रोड भी बढ़िया बना दिये हैं और रोड तो इतना चोड़ा होता है कि अब क्या ही बताएं मुझा बर दस तरीके से रोड बनाते हैं जहां भी आवासी छेत्र होता है जहां रहाइसी लाका होता है अच्छा लोग ले करके खरीद करके खुद का अपना रहते हैं यह सब एक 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 विल्डिंग में दद्दस बीस परिवार इसमें रह सकते हैं उसी हिसाब सभाय गया है तो और आगे तक आप लोगों को दिखाता हूं यह पूरा छेत्र पूरा एरिया जो है एक्तम भीरान हुआ करत करें हैं और यहां पे खूब बहुतरीन तरीके से ढाल, देख रहे हैं यह सब राइड में लेट में यह सब देखिएं ही है आद इस स्र시면being में जासरे कोई अपाटमेंट अपार्टमेंट लेना चाहता है कोई फ्लेट लेना चाहता है तो उस किलरड में लेकरके अपना रहत हैं कि अधिकतर लोग मैंने सुना और देखा भी है कि 90 परसेंट नहीं तो 80 परसेंट कंफर्म मानके चलो सौधी में लोग रेंड पे रहते हैं कि राय के मकान में रहते हैं उनका खुद का कोई मकान नहीं होता उमेद है आप लोग पहले भी हम बताए हैं इस चीज के बारे मे कि सौधी में अधिकतर लोग किराय के मकान में ही रहते हैं इन लोगों के पास खुद का मकान नहीं होता बाद में पूरा जिंदगी गुजार देते हैं धीरे धीरे उसके बाद अपना खुद का मकान बनाते हैं रहने के लिए बहुत सब कुछ गुजर जाने के बाद जब 50 चास साल की उमर होती है तब जा किई लोग अपना हाउस के बारे में घर के बारे में सोचते हैं तब कोशिस करते हैं लेने के लिए अच् nutzen यहां पर लेट में देख रहे हैं होंगे हो सकतां ब मुद्भी लगा वह किमार्ण करें यहां पर सब प्लाटिंग वगरा हो करके रखा हुआ है और यह रांग सैट से गाड़ी ले करके आ रहा है तो डरी गए कहीं ठोक ठाक न दे हैं लेकिन और यह लेट तो में देख रहे हैं कुछ मकान अभी जो है निर्माडा अधीन है यानि बन रहा है और यह सब बहुत जबरदस्त तरीके से बना हुआ है कुछ दिन में यह बहुत जबरदस्त रहायसी इलाका होने वाला है तो वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंडों में ज़रूर बताइएगा मज़ा आ रहा हो तो लाइक कर दीजे और चैनल को सबस्क्राइब क्रीब चैनल को करें तो अगर अच्छे चीजे दिखाएगे बाकी न्यूज बताने वाली तो बहुत सारे चैनल है लेकिन सवाधी दिखाने वाले कम चैनल आपको मिलेंगे और हम कोसिस करते हैं आपको दिखाए यहां की बिवस्ता, यहां की रहन, सहन यही सब चीज आपको दिखाए हम क्योंकि दोस्तों सौधी में रहने के लिए कैसे लोग रहते हैं यहां के बारे में जानने के लिए बहुत जरूरी यह है कि यहां जो रहने आते हैं वो लोग अगर जाने रहेंगे कि यहां पर रहा कैसे जाता है यहां का नियम कानून क्या है तो हम अपने चैनल पर वही सब चीज़ दिखाते हैं ताकि आप लोगों को यहां पर रहने में कोई दिक्कत ना हो चुकि सौधी में मान के चलो 80% लोग बिदेशी रहते हैं ठीक है हो चाहें इंडियर हो बंगलादेशी हो या अधर कंट्री के लोग हो लेकिन बाहरी यहां पर जादा लोग 80% लोग लगभग रहते हैं तो हमारा बीडियो बनाने का सिर्फ वही मकसद है यही मकसद रहता है कि आप लोग जादा से जादा यहां के बारे में जानकारी रखे मालूम हो आप लोगों को कि यहां पर यहां का रहन सहन कैसा है यहां लोग रहते कैसे हैं सब चीज तो उम्मिद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों वीडियो को करते हैं खतम ज्यादा बड़ा वीडियो बनाने की कोशिस नहीं करेंगे फिर मिलते हैं किसी कैम करते हैं पसकुराइख हमारे चैनल पे दोस्तों जाल पर चैनल को सिस्क्राइब कर लिए बापर पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं होगा लेकिन हमारा होसला बढ़ेगा तो मिलते हैं फिर किसी अन्य वीडियो में तब तक के लिए बाय टेक केर